काफी जादा गिरावटों के बाद अभी कुछ समय से देखें तो बिसेस इन्फोटेक 0.85, 85 पैसे हैं, 90 पैसे के एर्दिगर्द ट्रेट कर रहा है, आज के दिन, BSE एंड NSE पे थोड़ी बहुत अंतर के साथ, एक जगाए एक पैसे पैसे था है, एक जगाए 6 पैसे था, तो एंड 54 परसंट की हाज इसमें बनमंत के पैटर में देखने को मिलती है, यदि आज की बात का है, तो आज एक बहुत बड़ी यहाँ पर लेटेस्ट न्यूस सामने निकल के जरूर है, जो यहाँ पर होने वाल ही है, यहाँ यदि आप देखें तो एन्वल सेकोर्टियल इसमें इनोंने सेवी के द्वारा जो इन पर इस्ट्रक्शन लगाई गई थी, यहाँ पर जो फुल म्यूस यहाँ पर होने वाल ही है, उसके उपर भी अभी हम चलते हैं, बट उसके पहले एदी हम देखें तो इनके जो रिजल्स हैं, उसके नीचे की जो आपको यहाँ पर रिजल्स आपके सामने होगे, यह जो न्यूस है, इसको मैंने आप देख लिया, यह जो न्यूस है, यह इनको जो 10 करोड की पैनाल्टी लगी थी, सेवी के द्वारा उससे रिगार्डिंग कुछ न्यूस है, यह वी उपर बाली कोट में गए हैं, कि अपने इन से बचने के लिए, मैं अभी डायरेक्ट चलता हूँ, इसी न्यूस के ऊपर के आखिर, क्या न्यूस होने वाली है, आभी हम आचुके एक और लेटेस स्लाइट के ऊपर, जिसमें हम बात करेंगे, कि क्या यहाँ पर न्यूस होने वाली है, डायरेक्ट हम यहाँ पर चलते हैं, जो इनक पेनाल्टी लगाई गई थी, 10 करोड रुपाए की बहुत बड़ी पेनाल्टी इनके ऊपर लगती हुई देखने को मिली थी, क्यों लगाई गई थी, क्योंकि इननने लंगन किया था, प्रोवीजन ओफ सेक्शन 15 हे के तहत, सेवी ने अपने एक्ट के अनुसवार, इनके 23 23E of SCRA के तहत, इनके ऊपर ये लगाया था, क्यों लगाया था, वो भी यहाँ पर दिया गया है, of सेवी, प्रोवीजन, of fraud and deal and unfair trade, unfair trade practice relating to, मतलब इनने unfair trading की हुई थी, अपनी कंपनी के अंदर, कंपनी के promoters and company के जो insider है, उनके द्वारा, जिस कारण से यहाँ पर सेवी के द् का बहुत बड़ी penalty, 10 करोड रुपाई की penalty, business info tech में लगते हुए देखने को मिली थी, उसका यहाँ पर नतीजा क्या था, company ने यहाँ पर फिर से अपील की थी, कहाँ पर अपील की थी, कहाँ पर अपील की थी, होनरेवल, Securities Appeal and Tribunal Mumbai, मतलब जहाँ पर इनकी, अपील होती है, मुंबई में वहीं पर नो ने अपील की थी है, नो ने यहाँ पर गोहाल लगाई थी, कि जो 10 करोड के ने penalty लगी है, कही ना कहीं उससे निप्टा रहा है, इनको दिया जाए, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ है, कि अगली सुनवाई, यदि आप यहाँ देखे, next hearing of the same is 30 of June 2022, 30 June को अगली सुनवाई में चली गई है, यदि आप देखे तो penalty की payment है, वो बहुत बड़ी होने वाली है, 10 करोड, जितना यहाँ पर company profit भी नहीं निकाल पाती, उससे जादा company के उपा penalty लगती हुई देखने को मिलिये, तो जरूर यहाँ पर बहुत बड़ी negative news तो है ही, तो मैं आपको यहाँ से एक disclaimer जरूर देना चाहूँगा, कि जो भी लोग business info tech, MPS info tech में trade करते है, या इस share को यहाँ पर investment के purpose से रखे हुए, वो अपनी पूरी risk capacity के अंदर लहते हुए ही इस share में trade कीजिए गा है, एंड यह share खरी दिएगा, क्योंकि काफी बड़ी penalty यहाँ पर यहाँ पर पहले ही बता दिया, company को जितनी profit भी नहीं होती है, उससे ज्यादा company को यहाँ पर 10 करोड से, ज्यादा की 10 करोड की यहाँ पर penalty लगती हुए देखने को मिली, जो यहाँ पर बहुत बड़ी negative news बन के निकल के आई है, एक और चीज़, जो भी लोग इसमें नया investment क करने वाले हैं और करना चाहते हैं, वो अभी यहाँ पर 30th of May तक जरूर रोके हैं, क्योंकि 30th of May को यहाँ पर results आपके सामने होंगे, quarter 4th के, then उसके बाद फिर आप यहाँ पर एक analysis कर सकते हैं, then उसके बाद फिर आप यहाँ पर कुछ investment करने की सोच सकते हैं, तो एक बाद results चेक आउट जरूर कर दीजिए, results चेक करने के लिए आप यहाँ पर चैनल को subscribe कर दीजिए, वीडियो अधी पसान दा तो वीडियो को like जरूर कर लेना, चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को head जरूर कर देना, all पर hit कर देना, जिससे जैसे ही results आए, तो आपक झाल